दोस्तों नमस्कार, ये जो आप देख रहे हैं इसे चाइना पाम या टेबल पाम बोलते हैं। यह इंडोर में चलने वाला सबसे अच्छा पौधा है। इसकी पत्तियाँ देखने में बहुत सुंदर लगती हैं। इसको लगाने से हमारे गार्डन में बहुत ही अच्छा लुक आता है। तो आज की वीडियो में हम इसी चाइना पाम के बारे में बात करेंगे। इसकी देखभाल कैसे करें, नर्सरी से लाने के बाद इसको कैसे रिपोर्ट करें, इसके लिए कैसी मिट्टी तैयार करें, पूरी जानकारी आपको मिलेगा। इसलिए दोस्तों वीडियो का पूरा देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों चाइना पाम इंडोर में बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। इसे धूप बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए इसे आप ऐसी जगह रखें जहाँ सीधी धूप नहीं आती हो। अगर इसे आप धूप में रख देंगे तो इसकी पत्तियाँ सूखने लगती हैं, इसलिए इसे आप इनडायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे तो यह बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेगा। चाइना पाम को आप पानी तभी दीजिएगा जब इसके नीचे की मिट्टी पूरी सूख जाए, तभी इसको पानी दीजिएगा। ज़्यादा पानी देने से इसमें रूट रॉट की समस्या आ जाती है, जिससे इसकी जो जड़ें हैं वह ख़राब हो जाती हैं और पौधा हमारा मर जाता है। इसलिए इसे आप पानी ज़्यादा ना दें, पानी तभी दें जब इसके नीचे की मिट्टी पूरी सूखी रहे, तभी पानी दें इसको। दोस्तों चाइना पाम बहुत ही ईजी टू केयर प्लांट है। इसकी ग्रोथ बहुत ही स्लो होती है, लेकिन नए पत्तियाँ निकलने के बाद जल्दी ख़राब नहीं होती हैं और पत्तियों से ही इस पौधे की खूबसूरती देखने को बनती है। दोस्तों अब बात करते हैं नर्सरी से लाने के बाद इसकी Repotting कैसे करना है, इसके लिए मिट्टी कैसे बनाना है। तो दोस्तों नर्सरी से लाने के बाद कोई पौधा आप नर्सरी से लाइएगा तो उसे आप तुरंत रिपोर्ट ना करिएगा, उसे एक से दो दिन के लिए अपने गार्डन में रख दीजिएगा, उसके बाद इसकी Repotting करिएगा। ये देखिए दोस्तों, नर्सरी से लाए हुए इसे तीन दिन हो चुका है। आज मैं इसकी Repotting करूंगा और आप देखिए मेरा पौधा कितना हेल्दी है। इसे मैंने पचास रुपये में खरीद के लेके आया था। इसके लिए मैंने जो गमला लिया है वह मिट्टी का है, यह दस इंच का गमला है। इसके ड्रेनेज सिस्टम को देखिए इस दिए से आपको ढक देना है, कवर कर देना है। ये देखिए इसे कवर कर देना है। इसके लिए दोस्तों मैंने जो मिट्टी बनाया है, आप देखिए कितना भुरभुरा मिट्टी बना हुआ है। ये देखिए कितना अच्छा मिट्टी बना हुआ है। इसका जो ड्रेनेज सिस्टम है बहुत ही अच्छा बना है। इसमें मैंने एक हिस्सा मिट्टी लिया है और इसमें एक हिस्सा मैंने खाद लिया है। ये देखिए जैविक खाद है, आप कोई भी खाद यूज कर सकते हैं। और मैंने इसमें एक हिस्सा राइस हस्क लिया है। ये देखिए इससे मिट्टी पोरस बनती है और मिट्टी का जो ड्रेनेज सिस्टम होता है बहुत ही अच्छा होता है। और इसमें मैंने ये नीम खली लिया है। ये देखिए नीम खली से क्या होता है, मिट्टी में किसी प्रकार के कीड़ों का अटैक नहीं होता है और पौधा हमारा हेल्दी रहता है। और मैंने इसमें सांप का फंजीसाइड लिया है, जिससे हमारी पौधे की जड़ें हैं उसमें फंगस का अटैक नहीं होगा और हमारा पौधा हेल्दी रहेगा, अच्छे से ग्रोथ करेगा। इन्हीं सबको मिलाने से देखिए जो मेरा मिट्टी बना है कितना अच्छा बना है और यह चाइना पाम के लिए बहुत ही बढ़िया मिट्टी बना हुआ है। सबसे पहले दोस्तों आपको ये करना है कि गमले को आधा भरना है मिट्टी से। ये देखिए इस तरह से आपको भर देना है, पूरा गमला नहीं भरना है, सिर्फ आधा गमला भरना है। और जब भी आप मिट्टी भरिएगा तो खूब दबा दबा के भरिएगा ताकि इसमें कोई एयर पॉकेट ना रहे। देखिए आपको इस तरह से दबा दबा के भर देना। देखिए ये देखिए मैंने सिर्फ आधा ही गमला भरा है मिट्टी से। ये देखिए इसके बाद दोस्तों क्या करना है, इसकी पन्नी को आपको सावधानी से निकालना है। देखिए आपको इस तरह से कैंची से काट लेना है और इसको आराम से निकालना है ताकि इसकी जो जड़ें हैं वो डिस्टर्ब ना हो। देखिए आपको इस तरह से काट करके निकाल लेना है। ये देखिए।
देखिए आपको इस तरह से निकाल देना है। और आप देखिए इसमें कितने अच्छे से रूट डेवलप हुआ है, ये देखिए। ये देखिए कितने अच्छे से इसमें रूट बना हुआ है, ये देखिए। दोस्तों हम इसकी मिट्टी को थोड़ा हल्का सा हटा देंगे क्योंकि चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है, इसलिए इसकी मिट्टी को थोड़ा थोड़ा हम हटा साफ़ कर देंगे। ये देखिए आपको इस तरह से मिट्टी को साफ़ कर देना है। देखिए ज़्यादा मिट्टी को नहीं हटाना है, बस आपको हल्का हल्का साफ़ कर देना है। देखिए इस तरह से आपको साफ़ कर देना है। ये देखिए, देखिए मैं कैसे साफ़ कर रहा हूँ। ये देखिए मैंने इसकी कुछ मिट्टी को निकाल दिया है, अब ये ठीक है, इससे ज़्यादा मिट्टी हम नहीं निकालेंगे। इसके बाद दोस्तों इसे हम गमले के एकदम बीचों बीच में लगाएंगे। देखिए इस तरह से आपको लगा देना है। ये देखिए अब इसके बाद साइड से हमको मिट्टी भर देना है। देखिए इस तरह से आपको साइड से पूरा मिट्टी भर देना है। एकदम टाइट मिट्टी भरिएगा ताकि एयर पॉकेट ना रहे। देखिए मैं जैसे मैं भर रहा हूँ वैसे आपको भी भरना है। देखिए देखिए आपको खुद दबा दबा के मिट्टी भरना है। देखिए ऐसे भरना है, ये देखिए, ताकि एयर पॉकेट ना रहे। देखिए हमारे चाइना पाम जो है रिपोर्ट हो चुका है। ऊपर से आपको दो इंच का गैप छोड़ देना है ताकि हम बाद में इसमें खाद पानी और ऐड कर सकें, इसलिए आपको पूरा मिट्टी नहीं भरना है, ऊपर से दो इंच आपको छोड़ देना है। देखिए मैंने छोड़ दिया है। देखिए कितने अच्छे से रिपोर्ट हो चुका है। ये देखिए अब दोस्तों क्या करना है, इसमें हमको पानी दे देना है। पानी देने के बाद इसे हम सेमी शेड एरिया में रख देंगे। जब पहली बार पानी दीजिएगा तो पूरा भरपूर पानी दीजिएगा ताकि इसके ड्रेनेज सिस्टम से पानी बाहर निकल जाए। ये जो आप बुलबुला देख रहे हैं दोस्तों, इसका मतलब इसके अंदर जितनी भी एयर है वो निकल जा रहा है और यहाँ से हमारा पानी भी जो एक्स्ट्रा होगा वो बाहर निकल जाएगा। इसका मतलब ये है कि हमारा मिट्टी जो बना हुआ है बहुत अच्छा बना हुआ है और उसका ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों इस तरह से आप भी चाइना पाम की Repotting कर सकते हैं। ऐसी Repotting करने से चाइना पाम कभी ख़राब नहीं होगा और सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा। आपसे फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।